नमस्कार दोस्तो अभी अभी इस वक्त की सबसे बड़ी और बहानक खबर राजिस्थान से आ रही है जी हाँ दोस्तो मातर दो मिनट पहले की राजिस्थान से सबसे बुरे खबर दोस्तो आपको बता दे अभी अभी राजिस्थान में भीशन सड़क हाथसा हो गया है और दोस्तो इस सड़क हादसे में तीन सगे भाईयों समेते एक ही परिवार के पांच यूवकों की मौत हो गई है दोस्तो आपको बता दे घटना राजिस्थान के भरतपुर जिले की है बरतपुर जिले में नई कार लीकर घरवालों को बिना बताई घूमने निकले तीन सगे भाईयों समेते पांच यूवकों की बीशन सड़क हादसे में दर्दनाक मोत हो गई है हादसे में कार की परखच्ची उड़ गई है इन में से एक यूवक की आठ दिन पहले ही साधी हुई थी हादसे की सूचन मिलते ही मिरतकों की घरों में कोहराम मच गया है पुलिस ने सवों का पोष्ट मारडम करवा कर उने परिजनों को सौप दिया है हादसे में यूवक की कार से टकराने वाली बोलोरों में सवार चार लोग घैल हो गई है अतिरेक्त पुलिस अधिक्चक रगवीर सिंह ने बताया कि यह दर्दनाक हादसा जिले की पहाडी थाना इलाके की बरखीडा गाउं में बुद्वार रात को हुआ वहाँ एक कार और बोलोरों में आमने सामने की जबरदस्त बिटन्त हो गई थी कार में पाँच यूवक और बोलोरों में चार लोग सवार थी हादसे में सभी लोग गंभी रूप से घैल हो गई थी इसी दोरान पहाडी से गोपालगर थाने जा रहे ASI बावुलाल में गायलों को देखा तो उन्होंने उनको पहाडी CHC में ले जाकर भरती कराया उसके बाद सूचना पर पहाडी पुलिस भी चिक साल ले पहुँच गई लेकिन दोस्तो आपसे बार-बार यही हमें रिक्वेस्ट करते हैं कि जब भी आप गाड़ी ड्राइव करें तो आप बड़ी साव धानी से चत्राई से गाड़ी चलाएं क्योंकि दोस्तो ट्रेपिक बहुत जादा है भगवान इनकी आत्मा को सांती पहुँचाए इसलिए कोमेंट बॉक्स में ओम सांती ओम आवेस्ट से लिखें तता पहली बार चैनल पर जुट रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब आवेस्ट से करें